हालो दोस्तो रसोई की दुनिया में आपका स्वागत है आज मैं बनाने जा रही हूँ अरे धन्य का जूस जो बहुत ही फाइदा करने वाला है अपने सरेज में पहले उसे इसमें अरे धन्या दोके तीन से चार बार दोके मैंने लिया है इससे अच्छे से दोके छान के लिज है उसमें कच्रा ज्यादा रहता है इसलिए तीन से चार बार दोके फिर लेना चाहिए उसमें अधरक का छोटा टुकड़ा लिया है दो नीम्बू लिये और थोड़ा सा स्वाद अनुसर नमक लेना है पहले अच्छे से दोके साब किया हुआ दन्या डाले गे इस दो कटोर जैसा धन्या मैंने अभी लिया है उसे उपर के डंठल काटके बाकी का सारा दन्या काटके ले लिजे अरे दन्य का जूस अपने सरीर में बहुत ही फाइदा करता है और वो सुबह के समय पीना चाहिए आप साम को पीना चाहिए तो वो भी पी सकते हैं और छोटा टुकडा अत्रक्का डालना है वो अभी किसने वाले किसनी से किस लेते हैं यह अद्रक और निम्बू डालने से अरे दन्य के साथ साथ इसके भी गूण अपने को मिल जाते हैं और उससे स्वाद भी बढ़ता है अब निम्बू लेगे निम्बू का रस दो निम्बू लिए अभी उसे चान के उसका रस लेना है हरे दन्य का जूस एंटिबेक्टरियल होता है और अपने स्किन के लिए भी बहुत ही फाइदा करता है हरे दन्य का रस पिने से भूख भी बढ़ती है और पेट में ठंड़क पहुचाता है हरे दन्य का जूस दो निम्बू का रस अच्छे से चान के लिए जिए उसम बीज नहीं जाने चाहिए और नमक अमने स्वात के अनुसर डाले थोड़ा ही डाले और जैदा भी नहीं डाला भी मैंने आदी से थोड़ा कम लिया है और थोड़ा से पानी पहले डाले बात दूसरा पानी बात में डालना है और पाने थोड़ा ठंडा गर्मियों में थोड़ा ठंडा पानी ले तो उसके से टेस्ट अच्छा आएगा ठंडी पानी के अभी अच्छे से मिक्सिय में पीस लीजिए हरे धन्ये का जूस जूस पेट की सारी बीमारियों को मिटाता है और सबी को फाइदा करता है इसलिए घर में छोटे बड़े सबी को दे इसमें अब पानी डाले और वापस पीस लीजिए इसे अच्छे से पीस ना है ताकि सारा मिक्सर अच्छे से पीस जाए इसके तयार है और बचे होए उपर के मिक्सर को फेके नहीं उसमें पराठा या चटने भी बना सकते और दाल और सब्जी में भी डाल सकते हैं वो भी सब यूज भी हो जाएगा अच्छे से चान के उसको दबा के अच्छे से रस निकाल दीजिए इसे आपको कुछ भी बनाना हो तो उसमें यूज डेली कोई भी चीज बनाना हो उसमें यूज कर लीजिए इसका पल्प अब यह जूस अच्छे से चंकी तयार हो गया है अब इससे सर्व करेगे आपका टेश्टी और बहुत ही सरीर को फाइदा करने वाला हरे दने का जूस तयार है इससे रोज पीए रोज नहीं टाइम मिले तो हपते में एक या दो बार तो जरूर पीजिए इससे आपके सरीर में दवाई लेने की जरूर रतने पी नहीं पड़ेगी और बहुत ही फाइदा करेगा हरे धने का टेस्टी जूस तयार है सर कर रही हो अभी अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब किजिए लाइक किजिए और सेर किजिए और बेल बटन दबाना ना भूले ताकि मेरी अगली वीडियो आपको सबको मिल सके कि अजूस तो